इसकंद पुराण करती है जिस व्यक्ति पर करजा बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाता है और करजा चूकता नहीं है आप बहुत प्रयास कर लिए करोडों रुपे का करजा हो गया यहां से लिया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया तो इसलिए प्रशासनिक कारे के लिए मानसिक टेंशन में परिशानियों में बटकेश्वर महादेव का इस्मर्ण किया जाए और यदि निवेदन करूंगा बहुत जादा यदि आपको करजा हो गया है बहुत जादा करजा हो गया और वो करजा चुकी नहीं रहा तो थोड़े द पिसा हुआ चावल पीस के गला लेना चावल को और पीस लेना पीस के उस पानी में मिला लेना और मिला कर उसमें थोड़ी सी हल्दी पिसी हुई डाल कर बटकेश्चर महादेओ के नाम से बढ़के पेड़ के नीचे अपनी कामना करकर जो करजा हुआ है उस करजे का भान देत आते हुए छोड़ दी महाराज दो या तीन सुम्बार एक ही जगा पर करना तीन सुम्बार वाद महीं से बढ़के पेड़ की थोड़ी सी जड़ उठा लाना और जड़ को एक कोई धागे में बांद कर या तो अपनी गले में डाल लो या अपनी जेब में पटक लो उसको थो स्तार होता है पानी गिरे ना गिरे जल वरिष्टी हो ना ओ गर्मी पड़े ना पड़े उसको कोई परक नहीं पड़ता बढ़का ब्रक्च आप रूप पहलता जाता उसकी जड़ें अपने आप प्रबल होती है उसी तरह यह बटकेश्वर महादेयो कहीं से भी अगर जड़ अपने आप लच्चमी को पकड़कर खीच कर लाती है और करजे से मुक्त कर दे बटकेश्वर महादेयो का इसमन्र सुक का देना हो